तो आज में बहुत ज़्यादा परशान थी तो ची कि आप लोग से थोगा बाते करूं तो अच्छा लगेगा मुझे अकल सुबह देखते हैं क्या करते हैं हाई फ्रेंज और आज है तारीक 6 मई और रात के करीब साड़े नो सावाल हो रहे हैं रात के और अभी एक दो दिन से मैं वीडियो नहीं बना गारी हूँ क्योंकि अभी आप लोगों मेरी आवास संसे भी लग रही होगी मेरी त्रेट ठीक नहीं है थोड़ासाऄर हो घट और दीन submit ना चाहते हैं में कल है साथ तारीक साथ में है जो कि मेरे परिवार के लिए बहुत बहुत ही उतलब बुरा देट है दिन है जो भी है क्योंकि कल एक साल हो जाएगा एक साल आप लोग में से बहुत सारे फ्रेंड हैं जो मेरे पुराने दोस्त हैं उन लोग को पता है कि पिछले साल इसी दिन मेरी मम्मी हम लोग को छोड़के चली गई इस दुनिया से यह साथ तारीक का दिन था सुबह सुबह एकदम साथ सारे साथ बजए हमें यह ख़बर मीले थी फिर कैसे हम लोग भाग करके मतलब भाग के नहीं मतलब केसे जल्दी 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 हम लोग गए और आप लोग को पता ही है पिछले साल इस समय कितना भ्यानक सेकंड लहर का प्रफol r Snaqr था यूजे बीमारी चल रही थी इसके कितना जादा है कितना ज्यादा बतलब यह था जब तहां वो सेकंड लहर जो आया था बहुतों ने बहुतों ने अपनों को ख्या उस bạnu से हम लोग भी है हम लोग लेकिन मेरे मम्मी उस बीमारी से नहीं गई तो ऐसा एज फैक्टर भी था और थोड़ी बहुत खराब हुई थी मम्मी की लेकिन एक साल हो गया कहने को लोग बोलते हैं कि अरे एक साल तो पल्क भीर में गुजड़ गया पता ही नहीं चला लेकिन ऐसा नहीं है मेरे साथ क्योंकि पिछले एक साल में ऐसा एक भी दिन एक भी दिन नहीं गया है जो जो उस दिन मैं रोई नहीं हूँ मेरे अपनी मम्मी को है बहुत बुरा मतलब बहुत दुख होता है अभी मदर्स डे भी या रहा है और पापा मेरे 2015 में चले गए और मम्मी अभी लास्ट यार 2021 में मम्मी पापा दोनों नहीं है पापा गय तो था कि मम्मी है लेकि मम्मी भी जब चली गई तो मतलब बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया है मुझे मतलब ऐसा लगता नहीं किसी को मतलब मुझे खुद भी नहीं लगता है लेकिन मुझे इफेक्ट किया है बहुत ज़ादा, बहुत ज़ादा इफेक्ट हुई हुँlaw आज भी मैं क्योंगी पिछली एक साल में में बहुत भीमार पड़ी हूँ इतना बीमार में कभी नहीं पढ़ती हूँ पढ़ती थी पिछले के पिछले एक सालों में मैं बहुत बीमार पढ़ी हूँ सोच सोच के या जो भी है क्योंकि ममी थी ना तो एक आदम क्योंकि मेरे भाई है भाई लोग है भाबियां है, सब बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, लोग मेरा भी ध्यान रखता है, मुझे कॉल करता है, मेरा हाल चले सब अच्छा है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मतलब मेरा ममी पापा नहीं है, तो कोई नहीं है, नहीं मेरा भाई, भाबी, सब लोग बहुत अच्छ उनको भी लगता था कि जैसे कि मतलब सुबह काम से में free हो जाती थी 11 12 बजे ममी का पाल जरूर आता था 11 12 सब के बीच में उनको ममी को भी पता था कि इस तो रही होती है उसमें call करती थी ममी जिस दिन नहीं करें तो मैं करती थी call कि आज मतलब अगर मैं जल्दी फ्री हो गई तो मैं ही कर दी पहले फोन और हम लोग बाते करते थे बाई चांस किसी दिन ऐसा होता था कि ममी ने कॉल नहीं किया और मैंने भी मतलब मैं भी कुछ में बीजी हो गई या कुछ हो गया तो मैं फोन नहीं कर पाई तो क्या था मिर हस्बेन वह भी इतने अच्छे है वो अगर रात में ऑफिस जाए है तो कभी ऐसा हो पुछते थे ते क्या हल चल्या है ममी से बात हुआ ममी कैसी है तो मैं बोलती थे आज और एस ममी नहीं किया तो मैं नहीं किया था तो खो compatibility आपने फोन अज ममी का फोल नहीं आया ममी से बात नहीं हुई अपूछी होगि funz democrat कि ममी नहीं है नहीं हो उखाए ज Button तो मैं तबेत्व ठीक तो महामीदम ठीक है, तो मैं ऐसा था कि मम्मी से रोजबात होना ही होना है, ऐसा शुरू से ऐसा नहीं कि अभी, सुरू से जब से सादी के बाद ही जब से मैं मुंबई आ गई, मुंबई आ गई, तो हर दिन ममी का फोन आता था, और अभी क्या है ना सिच्वेशन, कि वो जो टाइम है ना, 11-12-1 का बीच का, जो टाइम है, वो टाइम मुझे बहुत, मुझे बहुत बुड़ा फिल होता है उस टाइम पे, मुझे बहुत लगता है कि मैं क्या करूँ, मैं किस से बात करूँ, मैं कहा जाओ, मैं क्या करूँ, मते इतना मन यह चट पटाता है होता है कि मैं भाभी उसे बात कर ले रही हूं ठीक है उन लोगो फोन लगा दिया वो लोगी फोन कर लेते है वो लोगी फोन कर लेते हैं लिकिन बहुत बहुत इफेक्ट होए मताँ मैं क्या भोलू, इसा इतना नहीं होना चेह है, मुझे मेरा हस्वंट बहुत समझाते हैं, कि आप अपने आपको संभालों में भी सोचती हूं कि मुझे अपने आपको कंट्रोल करना है, क्योंकि मेरा भी परिवार है, मेरे बच्चे है, मेरा हस्वंट है, उन लोग के लिए मैं दो तीन दिन से में तबियत गर्बर होगी है रात में मैं सुनी पाती हूँ मामा बहुत ज़रूरी है लाइफ में पता है जो दुनिया में आता है उसे एक दिन जाना ही है हरी किसी को एक दिन जाना ही हम भी जाएंगे जिस दिन हमारा ठिकट आएगा हम भी जाएंगे जो आता है उसको जाना ही है लेकिन बहुत कभी खलती है बहुत बहुत ज़्यदा इसलिए मैं सब से कहूंगी कि अपने माबाप की रिस्पेक्ट करो उनकी इज्जत करो बहुत जादा दुनिया में हर रिस्ता मिल जाएगा हर रिस्ता मिल जाएगा माबाप दुबारा नहीं मिलेंगे और मेरी मम्मी बहुत खुश नसीब थी मेरे मम्मी पापा दोनों भगवान की किर्पा से उनके असिरवाद से मेरे मम्मी के मेरे साथ भाई है और साथो भाई मेरे बहुत अच्छे है मेरी भावियां सब सब के सब बहुत अच्छी है along holy diab intimate सब की सब बहुत एजी सब ने बहुत ख्याल रख्या ममी का सुरू से मुझे कौई टेंसum ने होती थी मममी को लेकर की मत बहुत ची है मैं क्या बता हूं मैं हमेशा से बुलती हूं कि में बहुत लगी हूं कि मेरे भाइ लोग मेरे बावी कहले West बहुत क्यार किया है उन्हों ने मम्मी पापा का बहुत ज्यादा यही बुर्तियों कि माबाप का सेवा जरूर करना चाहिए जब वो नहीं रहते हैं बहुत बहुत कमी खलती है आज भी यह दिन याद आता है न सारात में में पहलं पे सौईवी तो सुब्स मेरा चोटा माला भाई का फोन आया सुब्स में इसका फोन आया न ममी का अब दो दिन से तवित खरार चल रहा था जैसे में देखी टिम्कू उबायल पे नंबर आया मैं उठाई मतों है लो है ऐसे बोल है दी मैं सीधे बॉली ममी तो तीन बार इनको ट्राइ किया था ये पहले उठी गए थे और लास्ट येर के ओफिस पे सब बन था कुछ चालो, मैंने सब लोगडाउन ही था ये फोन हॉल में रखे वे थे और ये वाश्रूम गए वे थे तो इनके फोन में रिंग हुआ दो तीन जब ये नहीं उठाए तब भाई ने Μेरे वाई भाई किया मेरा फोन भी रखा हुआ था ता तो मेरे फोन रिंग किया तो मैं यही लेटी भी थी फोन अठाई विन और इतना सुबह मेरा है भाही लों पहन 45 नहीं करता है, कभी भी मिलिया संसु माया है, क्योंकि लों स्वस्राज़्स सामय करते हैं आम मेरा इस सांसी मार्निंग बोच जयते है top 5 मेरे में है कभी किसी को कुछ acordo 9 और भी पता है कि अभी तब इत खराब है ममी की तो जैसे सुना तो मेरे तो दम हालत ही खराब हो गए थी मेरी मैं तो समय सोचो क्या हाल हुआ होगा मेरा मैं तो एकदम रोना दोना एकदम चालो हो गया करते करते मैं सवा साथ साथ के भाई का फोन आया था आठ बज गया तब तक मेरा भाई इधर फोन पर चिंकी को बोला चिक्की जल्दी जाओ जल्दी पैकिंग करो 11 बजी की फ्लाइट है टीकट हो गया सबको आना है मैं तो कंफ्यूस होगी ते पता नहीं मैं बच्चों को ल अठाकर चिकी बस ऐसे बैग में डाली सब कप्रे डाली इग्यारा बजी की फ्लाइट थी कैदे सब्लों को आट वजे निकल जाना था और हमारे घर से नवी मुंबे से सांता क्रूज एरपोर्ट करी करी एक डेर घंटा लग जाता है जाने में और उस दिन मॉर्निंग था हुआ था कि ट्रैफिक नहीं रहा लेकिन बहुत ट्रैफिक मिली पता नहीं रोड उसे में बन रहा था क्या हो रहा था वह लोग लगा कि पहुंच पाएंगे कि नहीं इसे कैसे हम लोग भागे पुरा घर वर ऐसे ही छोड़ करके किसी तरह मतलब चिंकी सब समान रखी मुझे तो कुछ होसी नहीं था मतलब मैं इतनी जाड़ा यह हो गई थी चिंकी ध्रूब मिलकर रंजन जी फटा-फट से जो भी मतलब दवा वेगरा जो भी डोकुमेंट लगता सब वो सब रखने लगे और चिंकी वास कपड़े रखी एक दिन पहले यह इतने सारी सबजीयां वगेरा सब लायते सब जली वाच्मीन को बुला के सारा कुछ दिया गया कुछ रह गया फ्रीज विरी सब अपने बार में तो मैं देखा ही थी आप लोग आने के आर्टेकरों तो अच्छा लगेगा मुझे ह। शुबह देखते है क्या करते हैं भज भी थीच नहीं है दवा चल रहा है काहसी है यहां भी ज्यादा मुझे चिंके आ र Ballग समझें यहाँ पर बहुत पेन हो रहा है दवा ले रहे हूं इस टीम में अभी ले रहे हूं सब कर रहे हूं डॉक्टर को दिखाया है पहले से थोड़ा बिटर है लेकिन बुड़ा नहीं है चलिए बाइ